अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil tailor. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ वी वाले Neck Design की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूंगी, जिसके लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी। तो यहाँ पे मैंने जो बुकरम लिया है उसको ओपन करके इसकी टोटल चौड़ाई हमने ग्यारह इंचेस ली है और इस बुकरम की टोटल लंबाई हमने यहाँ पे ट्वेल्व इंचेस ली है। उसके बाद हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। अब गले की चौड़ाई हम नॉर्मली साढ़े तीन इंचेस लेते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक इंच बढ़ा के रखूँगी जो हमने पट्टी ऐड करनी है उसके लिए। तो यहाँ पे मैं साढ़े चार इंचेस की चौड़ाई पे निशान लगा रही हूँ। उसके बाद गले की लंबाई के लिए हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने गले की लंबाई छः इंचेस लेनी है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर से नीचे की तरफ हम फिफ्टीन इंचेस पे निशान लगा लेंगे, यानी इतनी हमने we ready करनी है। और यहाँ पे जो बंद वाली साइड है वहाँ से एक इंच की चौड़ाई पे हम एक और निशान लगा लेंगे, यानी जितनी चौड़ी आपने पट्टी ऐड करनी होगी उतनी चौड़ाई पे आप नीचे की तरफ निशान लगा लेंगे। उसके बाद नीचे वाले निशान को ऊपर वाले निशान के साथ स्केल की मदद से इस तरह से मिला देंगे। ये देखें इस तरह से। अब एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए एक और निशान लगा लेंगे कटिंग का और इस नेक की कटिंग कर लेंगे। अब इस नेक को हमने डायरेक्ट शर्ट के ऊपर पेस्ट कर लेना है। सबसे पहले ऊपर शोल्डर की साइड पे साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे, यानी इतनी चौड़ाई पे हमने गले को पेस्ट करना है जितनी चौड़ाई पे हमने गले को कट किया था। अब इस तरह से हम गले को हाफ करके इसके ऊपर रखेंगे। ऊपर से हमने जो निशान लगाया है वहाँ तक और नीचे की साइड बिल्कुल हाफ करके इस तरह से रखना है और उसको अच्छे से पेस्ट कर लेना है। अब इस तरह से दूसरी साइड की तरफ गले को पलटेंगे, पहले नीचे की साइड पेस्ट कर लेंगे और फिर ऊपर की साइड से हम उसी तरह से साढ़े चार पे निशान लगा के इसको इस तरह से पेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से जी देखिए हमने गले को अच्छे से पेस्ट कर लिया है। अब हम इस गले को सेंटर से कट कर लेंगे। अब इस तरह से कटिंग करते हुए नीचे की तरफ आएंगे, दो इंच ऊपर करके इसको यहाँ पे रोक के फिर दोनों कॉर्नर की साइड को इस तरह से कट कर लेंगे। ध्यान रहे कट हमने बुकरम तक लगाना है, ज़्यादा नीचे की तरफ नहीं करना। अब गले के ऊपर इस तरह से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे और ध्यान रहे नीचे का कपड़ा कट नहीं होना चाहिए, बाकी थोड़ा सा गले के हिसाब से कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। ये देखें सेम इसी तरह से दूसरी साइड से भी। अब इस तरह से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे गले के ऊपर और इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। ये देखें इस तरह से।
अच्छा, यहाँ पे जो बैक साइड की तरफ हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया है, आप चाहें तो एक रफ सिलाई भी लगा सकते हैं या आप इस तरह के किसी ग्लू का यूज़ करके भी आप इसको बैक साइड की तरफ पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद अब हमने इसकी पट्टियाँ रेडी कर लेनी है। तो इसकी चौड़ाई हमने कपड़े की जो है वो पौने दो इंच ली है और जो हमने ये पट्टी अंदर बुकरम की पेस्ट की है इसकी हमने एक इंच से थोड़ी ज़्यादा ली है, यानी एक पॉइंट। उसके बाद अब हमने इस पट्टी के नीचे प्लेन कपड़ा रखते हुए इसको सिलाई कर लेना है। सेम इसी तरह से हम दूसरी पट्टी को भी रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है और इसको इस तरह से पलट के अच्छे से अब आयरन कर लेंगे। इस तरह से हमने दोनों पट्टियों को आयरन करके रेडी कर लिया है। उसके बाद अब हमने गले के ऊपर इसका नाप कर लेना है, क्योंकि इन पट्टियों के ऊपर हमने ट्रायंगल को स्टिच करना है। तो ऊपर से मैंने इसको बराबर रखा है और नीचे की साइड इस तरह से अंदर की तरफ करते हुए जहाँ तक ये गला एंड हो रहा है वहाँ तक हम इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब नीचे का हिस्सा जो है वो हमारा जो सिलाई में जाएगा वो दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। जो टोटल इस पट्टी की लंबाई है वो फिफ्टीन है, तो यहाँ पे हम सेवनटीन इंचेस पे निशान लगाते हुए दोनों पट्टियों को सेवनटीन इंचेस की लंबाई तक कट कर लेंगे। उसके बाद हमने ये स्क्वायर पीसेस लिए हैं जिनकी लंबाई और चौड़ाई हमने दो इंच ली है, जिनको हमने इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेना है। ये देखें इस तरह से। और जो इसकी किनारी है वहाँ पे हमने इसको स्टिच करना है, लेकिन पहले हम एक रफ सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जहाँ पे हमने फिफ्टीन इंचज़ की लंबाई पे निशान लगाया था वहाँ पे इस तरह से रखते हुए हम इसको स्टिच कर लेंगे। तो दोनों पट्टियों के ऊपर हमने रफ सिलाई लगा ली है। उसके बाद जहाँ पे हमने फिफ्टीन इंचज़ की लंबाई पे निशान लगाया था वहाँ से हमने इस तरह से ट्रायंगल को रखते हुए इसको सिलाई कर लेना है। अच्छा जी, इन ट्रायंगल की जगह पे अगर आप कोई लेस वगैरह यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, या फिर कटवर्क करना चाहें इन पट्टियों के ऊपर तो आप वो भी कर सकते हैं। और इसके अलावा जो साइड के बॉर्डर का निकला हुआ पीस होता है उसकी भी आप पट्टी कट करके उसको स्टिच कर सकते हैं, यानी जिस तरह से आप इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करना चाहें खुद से कर सकते हैं। अब इसी तरह से हम पूरी पट्टी के ऊपर ट्रायंगल को स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद हमने इसको अच्छे से आयरन कर लिया है ताकि जो हमने इसके ऊपर ट्रायंगल स्टिच किए हैं वो अच्छे से बैठ जाए। अब इस तरह से हम इस गले के ऊपर इसको सेट कर लेंगे। जहाँ तक हमने निशान लगाया था उतना ही हिस्सा हम अंदर की तरफ कर लेंगे इस तरह से, और किनारी का कपड़ा इस तरह से अंदर की तरफ करते हुए इसको इस तरह से सेट कर लेंगे। अब यहाँ पे देखें पट्टी को अंदर करने के बाद इसकी चौड़ाई जो है वो वन इंच पे ही आ रही है। तो इसी तरह से अब दूसरी साइड पे भी हम पट्टी को अंदर की तरफ करते हुए इसको पिन के साथ अच्छे से सेट कर लेंगे। अब सिलाई करते हुए जाएंगे, पिन्स को निकालते हुए जाएंगे।
तो सिलाई जो है वो हमारी लग चुकी है। उसके बाद अब हमने जो सेंटर का बुकरम का पीस था उसको हमने यहाँ पे संभाल के रखा है और इसी को हम यहाँ पे सेंटर पे यूज़ करेंगे। तो दो इंच नीचे की तरफ करते हुए मैं बुकरम को इस तरह से रखूँगी और उसके बाद ऊपर से हम गले की लंबाई के लिए निशान लगा लेंगे, यानी जितना आपको तैयार चाहिए आप उतने पे निशान लगा लें। यहाँ पे मैंने सिक्स इंचज़ की लंबाई पे निशान लगाया है। उसके बाद इस तरह से बुकरम को नीचे की तरफ करते हुए उतने हिस्से को मैं यहाँ पे कट कर लूँगी इस तरह से। अब हमने इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लिया है और नीचे की तरफ सेम इसी तरह से हमने एक और पीस कट किया है इसी के साइज़ का। और इस तरह से अब हमने स्क्वायर पीसेस के ट्रायंगल बना के इसकी ऊपर वाली साइड पे हमने इसको स्टिच कर लेना है, क्योंकि हमने इसको गुम तरीके से ट्रायंगल स्टिच करने हैं ऊपर की तरफ। इसकी जगह आप कोई लेस वगैरह यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो हमने ट्रायंगल स्टिच किए हैं इसी के ऊपर हमने अपना दूसरा पीस रखना है और बैक साइड की तरफ जो सिलाई नज़र आ रही है इसी के ऊपर हम अपनी दूसरी सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम इस तरह से पलट लेंगे और इस तरह से रखते हुए इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। आयरन करने के बाद अब किनारी पे हम एक और सिलाई लगा लेंगे ताकि नीचे वाला जो कपड़ा है वो हिले ना, क्योंकि इस पट्टी के ऊपर हमने बहुत सारी नॉर्मल रील के साथ सिलाइयाँ लगा लेनी है। तो जो मैं सिलाइयाँ लगाऊंगी वो तकरीबन आधे इंच के फासले के साथ लगा रही हूँ अंदाजे से। अगर आप निशान लगाना चाहते हैं स्केल की मदद से तो निशान लगा कर भी लगा सकते हैं, या फिर किसी एंकर थ्रेड कंट्रास्ट में कोई कलर यूज़ करना चाहें तो वो भी धागे का कर सकते हैं। यहाँ पे देखें इस तरह से हम सिलाइयाँ लगाते हुए जाएंगे हाफ हाफ इंच के फासले के साथ। तो ये देखिए जी, इस तरह से हमने ये तीन सिलाइयाँ लगा ली हैं। इसी तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे देखें मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब इस कपड़े को हमने इसके सेंटर पे अच्छे से सेट कर लेना है। अब पट्टी को हमने नीचे की साइड उतना करके रखना है जितनी लंबाई पे हमारा गला होगा। तो यहाँ पे मैं छः इंच इसकी लंबाई पे निशान लगाऊंगी, आप अपने हिसाब से गले की लंबाई ले सकते हैं। इस तरह से दोनों साइड पे छः इंच इसकी लंबाई पे निशान लगा लेंगे और उतना हिस्सा ऊपर की तरफ करते हुए हम इसको पिन के साथ सेट कर लेंगे और उसके बाद इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे।
अब यहाँ पे इन ट्रायंगल के बीच में मैं यहाँ पे पर्ल्स को स्टिच कर लूँगी। अगर आप इसको सिंपल रखना चाहते हैं तो सिंपल भी रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसके पूरे पट्टी के ऊपर दोनों साइड पे पर्ल्स को इस तरह से स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से हमने गले को कंप्लीट कर लिया है। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।